हेलो स्टूडेंट, मैं हूं कंवर Eduinput से। आज का हमारा टॉपिक है rheostat. Rheostat को पढ़ने से पहले हम थोड़े से जो प्रीवियस हमारे कॉन्सेप्ट हैं उनको रिकॉल करें। तो हमारे पास एक रेजिस्टेंस होती थी। रेजिस्टेंस हम ये कहते थे कि वो जो करंट के फ्लो को अपोजिशन फ्राहम करती है। हमारे पास जो रेजिस्टेंस थी वो डिफरेंट होती थी, मीन्स कि हमारे पास एक रेजिस्टेंस है जिसकी रेजिस्टेंस 5 ओम है, एक रेजिस्टेंस है जो 10 ओम है। और जब हम इसको किसी भी सर्किट में अटैच करते थे, यहाँ पर हम कोई भी बैटरी अटैच करते हैं तो ये क्या करती थी, इस बैटरी के जो पोटेंशियल डिफरेंस है या जो करंट का फ्लो है उसको रोकती थी। और फॉर एग्जांपल हम एक लोड लगा देते हैं, इसमें एक लोड लगा लेते हैं, यहाँ पे बल्ब लगा देते हैं और हम ये कहते हैं कि जब इसमें से करंट फ्लो हुआ तो इस बल्ब ने ग्लो करना शुरू कर दिया, लेकिन इसमें जो ग्लो है या जो बल्ब में करंट जा रहा है वो बहुत ज़्यादा है। हम क्या करना चाहते हैं, इसको थोड़ा सा कम करना चाहते हैं। हम क्या करेंगे, एक मैग्नन वायर होती है जो कि रेजिस्टेंस के तौर पर यूज़ होती है, क्योंकि यह बहुत हाई रेजिस्टेंस वायर होती है। अगर इसमें से जो करंट आ रहा है हमने उसको कम करना है तो हम क्या करेंगे कि इस सर्किट की जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ा देंगे। हम इसमें क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस को हटा के यहाँ पर एक मैग्नेट वायर लगा देंगे, तो क्या होगा, इसकी जो रेजिस्टेंस है कम हो जाएगी और बल्ब कम ग्लो करेगा। लेकिन हम कहते हैं कि अभी भी जो बल्ब है वो ज़्यादा ग्लो कर रहा है, हमें मज़ीद जो है वो इसका जो ग्लो है वो उसको कम करना है। तो क्या करेंगे कि जो पहले वायर लगाई थी हम उससे एक बड़ी वायर लेंगे मैग्नेट की और वो इसमें अटैच कर देंगे। और हम ये तब तक करते रहेंगे जब तक हमें अपना जो मतलूबा जो ग्लो है या मतलूबा जो करंट है वो नहीं मिल जाता। तो हम तब तक जो है वो करंट को कम करते जाएंगे और मैग्नेट की वायर लगाते जाएंगे। लेकिन अगर हम इसको प्रैक्टिकली देखें तो हम हर बार सर्किट को ब्रेक करके और उसमें जो है वो चेंजिंग नहीं कर सकते हैं। तो हमें एक ऐसा जो डिवाइस है, जो ऐसा रेजिस्टेंस चाहिए जो कि पंखे के डिमर की तरह काम करे, कि आप जस्ट उसको उसकी नॉब को घुमाएं और आपको जो है वो मतलूबा जो है वो करंट मिल जाए। जैसे पंखे में होता है कि आप उसके डिमर से उसकी जो स्पीड है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको बार बार सर्किट को ब्रेक नहीं करना पड़ता, सर्किट में कुछ ऐड नहीं करना पड़ता, कुछ निकालना नहीं पड़ता, बल्कि एक फिक्स्ड है और आप उसी को घुमा के कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस मकसद के लिए हमारे पास जो डिवाइस यूज़ होता है उसे हम rheostat कहते हैं। कि rheostat बेसिकली हमारे पास एक ऐसा है रेजिस्टेंस है जो कि वेरिएबल है, इसकी वैल्यूज को हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसकी कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं कि rheostat होता कैसा है। rheostat बेसिकली एक बेर मैग्नेट वायर है जो कि इंसुलेटिंग सिलेंडर पे हमने वाउंड की होती है। कि हमारे पास ये वाली जो चीज़ है, ये हमारे पास एक सिलेंडर है और उसके ऊपर ये हमने मैग्नेट की जो वायर है उसको वाउंड किया हुआ है, जो कि हम अभी कह रहे थे कि हम सर्किट में बार बार उसको लगा रहे हैं। तो हम क्या करते हैं कि एक सिलेंडर लेते हैं और उस पर जो मैग्नेट की वायर है उसको वाउंड कर लेते हैं। ये जो सिलेंडर हमने लेना है ये इंसुलेटिंग होना चाहिए और ये जो मैग्नेट की वायर है इसको बेयर होना चाहिए। मीन्स कि हम जो वायर है उस पर एक इंसुलेटिंग जो है वो मटेरियल लगा लेते हैं ताकि वो उसका जो करंट है वो किसी को भी इफेक्ट ना करे। लेकिन मैग्नेट के केस में हम जो है वो उसको उस पर कोई भी इंसुलेटिंग जो है वो मटेरियल नहीं लगाएंगे। वो इसलिए नहीं लगाएंगे क्योंकि हमने इसके साथ एक स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट लगाना है। ये वाली जो चीज़ है हमारे पास ये स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है। अब स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट का क्या काम है, फर्ज करें कि ये हमारा ए पॉइंट है, ये हमारा बी पॉइंट है और इसको हम सी कह लेते हैं कि हमारा जो स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है वो सी है। अब हम जब इसे किसी भी सर्किट में लगाते हैं तो हम इस स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट को मूव करवा के अपनी जो मतलूबा रेजिस्टेंस है वो ले लेते हैं। वो कैसे लेते हैं कि बेसिकली हमारे पास जो रेजिस्टेंस है, जो rheostat है, इसके दो पर्पस होते हैं। एक होता है Variable resistance, दूसरा होता है Potential divider. Potential divider कि हमारा जो rheostat है उसको हम दो तरीकों से यूज कर सकते हैं, या तो हम उसको as a variable resistance use कर सकते हैं या हम उसको Potential divider use कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वेरिएबल रेजिस्टेंस कैसे होती है। अभी हमने कहा कि ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है और ये हमारे पास क्या है, मैग्नेट की वायर है और ये उसका स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है। अब हम क्या करते हैं, इसको किसी भी सर्किट में जोड़ देते हैं। इसके साथ हमने एक सर्किट जोड़ दिया, यहाँ पर हमने एक बैटरी अटैच कर दी और इसको बी पॉइंट से जोड़ दिया। अब हम क्या करते हैं, अब बैटरी को इसको पोटेंशियल देना शुरू कर दिया। अब फॉर एग्जांपल कि इस जो टोटल rheostat की जो रेजिस्टेंस है वो 10 वोल्ट है। कितनी है? 10 वोल्ट है। हमें जो सर्किट में चाहिए वो चाहिए 2 वोल्ट। हमें सर्किट में कितनी चाहिए? 2 वोल्ट चाहिए। अब बैटरी का जो काम है वो तो उसने 10 वोल्ट देना ही देना है। अब आगे जो रेजिस्टेंस है उसका काम है कि उस वोल्टेज को कम या ज्यादा करे। तो हम क्या करेंगे कि इस ये जो बी पॉइंट है इसको जोड़ेंगे इस कॉन्टैक्ट के साथ। अब जब आप ए से बी पॉइंट की तरफ जा रहे हैं, ए से बी की तरफ जा रहे हैं, तो जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज कर रही होती है कि जब आप इतना एरिया यूज कर रहे हैं मैग्नेट वायर का, तो इसका मतलब है कि ये जो रेजिस्टेंस है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे 1 थी, यहाँ पे 2 थी, यहाँ पे 3 थी, यहाँ पे 4 थी, 5 6 7 8 9 और 10। तो आप कर रहे हैं जैसे जैसे आप ए से बी की तरफ जा रहे हैं आपकी जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ती जा रही है और आपका जो वोल्टेज है वो भी वैसे वैसे ड्रॉप होता जा रहा है। लेकिन जब आप बी से ए की तरफ आएंगे तो जो रेजिस्टेंस है वो डिक्रीज करेगी।
पहले आप इस पॉइंट पे थे तो इस पॉइंट पर आपकी जो रेजिस्टेंस थी वो 10 ओम थी। इस पॉइंट पर इसको ले आएंगे तो 9 हो जाएगी, इस पर 8, 7, 6, 5। जब आप इस कॉन्टैक्ट को ए पॉइंट पे ले जाएंगे तो आपकी जो रेजिस्टेंस है वो 0 हो जाएगी। मींस कि जब आप ए से बी की तरफ जाएंगे तो आपकी जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज करती जाएगी, और जब बी से ए की तरफ आएंगे तो डिक्रीज करती जाएगी। और इसी तरह से हम इसको as a variable resistance use कर सकते हैं। वैसे जो रेजिस्टेंस है उसका सिंबल ये होता है, लेकिन अगर उसके साथ हम ये वाला साइन लगा दें तो ये rheostat को रियो RH stat, इसको दोबारा लिखें तो rheostat, या आप इसे कह लें कि ये हमारे पास एक वेरिएबल रेजिस्टेंस है कि जब हम इसको अपने हिसाब से इसकी जो रेजिस्टेंस है वो जस्ट कॉन्टैक्ट को मूव करवा के अचीव कर सकते हैं। जितनी हमें रेजिस्टेंस चाहिए होगी हम उतनी उसको अचीव कर लेंगे। हमें बार बार जो मैग्नम की वायर को बड़ा या छोटा सर्किट से निकालना या डालना, उसको बड़ा करके डाल लेना, ज़्यादा रेजिस्टेंस चाहिए तो कम चाहिए तो छोटी। मीन्स के कहने का मकसद यह है कि हम बार बार सर्किट को ब्रेक नहीं करेंगे, जस्ट हम कॉन्टैक्ट को मूव करवाएंगे, ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है, और हम अपनी जो मतलूबा रेजिस्टेंस है वो ले लेंगे। तो इस तरह से हम rheostat को वेरिएबल रेजिस्टेंस के तौर पर यूज कर सकते हैं। दूसरा जो हमारा होता है वो होता है Potential divider. अब इसको Potential divider के तौर पर कैसे यूज कर सकते हैं? ये हमारे पास एक LED है, ये 3 वोल्ट पे चलती है, और अगर आप इसको इससे ज्यादा वोल्ट देंगे तो ये फ्यूज हो जाएगी या जल जाएगी, हमारे काम की नहीं रहेगी। हम एक बैटरी लेते हैं, बैटरी है 10 वोल्ट की। जैसे ही हम इसको इस बैटरी के साथ कनेक्ट करवाएंगे, इसको 10 वोल्ट बैटरी फौरन देगी और ये क्या हो जाएगी, फ्यूज हो जाएगी, जल जाएगी। तो हमने क्या करना है, हमने इस बैटरी को यूज करके इसको 3 वोल्ट देने हैं। और 3 वोल्ट हम इसको कैसे दे सकते हैं, हम यहां पर लगाएंगे rheostat. Rheostat कैसे लगाएंगे कि हम इस बैटरी को इस rheostat के साथ कनेक्ट करवाएंगे। यहां पर हम बैटरी लगाएंगे और इस कॉन्टैक्ट को इस LED के साथ जोड़ देंगे। अब होगा क्या कि जैसे जैसे आप इधर से इधर जा रहे हैं, ये जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज कर रही है और आपका जो पोटेंशियल है वो कम होता जा रहा है। तो हमें जितनी चाहिए, हमें 3 वोल्ट चाहिए तो हम इसको यहाँ पे ले जाएंगे तो हमें 3 वोल्ट मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर हम इसको ऐसे लिख लें, ये हमारे पास एक rheostat है, यहाँ पे 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5, 6, 7, 8, 9 और 10। हमें कितना चाहिए, 3 वोल्ट चाहिए। हम क्या करेंगे, LED का एक पॉइंट यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, दूसरे को इधर कनेक्ट कर देंगे और यहाँ पर अपनी LED लगा लेंगे तो हमें 3 वोल्ट मिल जाएंगे। इसी तरह अगर हम 10 पे और 7 पे लगाएंगे तो हम यहाँ पर भी 3 वोल्ट ले सकते हैं। इसी तरह 4 और 7 के दरमियान भी लगा सकते हैं। मीन्स कि हमारे पास rheostat होता है और हम इसके जितनी हमें वोल्टेज चाहिए हम उस हिसाब से इस कॉन्टैक्ट पॉइंट को वहाँ पे एडजस्ट करेंगे और हम मतलूबा जो है वोल्टेज है वो ले लेंगे। तो इस तरह से ये एक Potential divider के तौर पर भी यूज़ होता है। हमें जितनी पोटेंशियल चाहिए होती है हम वैसे हिसाब से इसको कनेक्ट करेंगे। अगर हमें ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, हमें 5 का चाहिए, तो हम एक को यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, एक को यहाँ पे कर देंगे, तो हमें 5 वोल्ट मिल जाएगी और ये वाला जो हिस्सा है ये वैसे ही पड़ा रहेगा। अब अगर हम यहाँ पर वोल्टेज मेजर करना चाहें ओहम लॉ के मुताबिक तो वो होता है V is equal to IR के। अगर हम यहाँ से करंट लें I is equal to V over R, साथ हम यहाँ पर एक और R लगाएंगे जो कि rheostat होगा, या यूं कह लें कि ये वो रेजिस्टेंस है जो कि हम यूज कर रहे हैं, यूज्ड, और ये है टोटल रेजिस्टेंस जो कि इस rheostat की है। मींस कि इस rheostat की टोटल रेजिस्टेंस 10 है और हम यूज कितनी कर रहे हैं, 3। तो यहाँ जो स्मॉल are है वो 3 होगा और जो कैपिटल आर है वो 10 होगा। मींस कि हमारे पास जो कैपिटल आर है वो rheostat की या जो हम वेरिएबल रेजिस्टेंस यूज कर रहे हैं उसकी टोटल रेजिस्टेंस जितनी भी होगी वो है, और आर वो होगी जो हम यूज कर रहे हैं सर्किट में। तो इस तरह से ये एक Potential divider के तौर पर भी यूज हो सकता है। अगर हम इसको दोबारा से एक बार देख लें तो हमारे पास rheostat क्या है, एक ऐसा डिवाइस है जो कि वेरिएबल रेजिस्टेंस देता है। ये क्या होता है, एक मैग्नेट की वायर होती है जिसे हम इंसुलेटिंग सिलेंडर पे वाउंड कर देते हैं। इसके दो पॉइंट्स होते हैं ए, बी और सी। ए इसका ए पॉइंट, ए इसका बी पॉइंट और सी इसका कनेक्टिंग पॉइंट। कनेक्टिंग पॉइंट क्या करता है कि जो रेजिस्टेंस है उसको वेरी करता है। जब आप ए से बी की तरफ जाएंगे तो आपकी जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज करती जाएगी, जब बी से ए की तरफ जाएंगे तो आपकी जो रेजिस्टेंस है वो डिक्रीज करती जाएगी। तो इसको हम यूज़ कहाँ पे करते हैं, हम इसको स्पीकर्स में यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि स्पीकर का नॉब होता है, आप उसको घुमाएंगे तो जो वॉल्यूम है वो कम ज़्यादा होता है, वहाँ पर भी हम बेसिकली एक rheostat यूज़ कर रहे होते हैं। दूसरे नंबर पर हम इसको Potential divider के तौर पर यूज़ कर सकते हैं कि आपके पास एक ऐसा डिवाइस है जो कि कम वोल्ट्स पे चलता है और आपके पास जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा वोल्टेज दे रही है, तो हम वहाँ पर rheostat लगाएंगे और उस जो हमारे पास डिवाइस है उसके टर्मिनल को ऐसे कनेक्ट करेंगे कि हमें मतलूबा वोल्टेज मिले और बाकी जो है हमारे पास वो ऐसे ही पड़ा रहे। इसके लिए हम ये वाला फार्मूला भी यूज कर सकते हैं कि I is equal to V over R cross small r। Small r यहाँ पे वो रेजिस्टेंस होगी जो हम यूज कर रहे हैं, R वो रेजिस्टेंस होगी कैपिटल R जो कि हमारे पास उस rheostat की टोटल है। V voltage होगा और I हमारे पास करंट होगा। सो ये था आज का हमारा टॉपिक। इस टॉपिक रिलेटेड कोई क्वेश्चन होगा तो हम कमेंट सेक्शन में पूछेंगे या आप विजिट करेंगे eduinput.com को।